हेलो फ्रेंड्स, और आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे फाइनेंशियल ईयर 22-23 असेसमेंट ईयर 23-24 जिसके बारे में एक नोटिस आया है। और नोटिस का कारण ये कि हमने deductions 80C की, 80D, 80G और Housing Loan इस तरह की deductions क्लेम कर ली, जबकि हमारे एम्प्लॉयर ने उस टाइम इन deductions का फायदा नहीं दिया था। हमने ये इन्वेस्टमेंट नहीं की, कोई Medical Expenditure नहीं करवाया, कोई Donations नहीं दी, लेकिन हमने आईटीआर फाइल करते टाइम ये सारी deductions क्लेम की। Housing Loan का कोई हमने Interest पे नहीं किया, लेकिन हमने क्लेम, हमारा जो टीडीएस काटा गया था एम्प्लॉयर के द्वारा, वो हमें पूरा का पूरा रिफंड हमने क्लेम किया और हमें मिल गया। अब Income Tax Department का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सॉफ्टवेयर ये ढूंढ रहा है कि ऐसे कौन-कौन से एसएससी हैं जिन लोगों ने deductions एम्प्लॉयर लेवल पर तो क्लेम नहीं की, लेकिन आईटीआर फाइल करते टाइम उन्हें क्लेम की और उनको रिफंड दे दिया गया। अब इस नोटिस के थ्रू हमसे documentary एविडेंस मांगे जा रहे हैं कि 80C का एविडेंस दीजिए, Medical Expenditure का एविडेंस दीजिए, Donations का एविडेंस दीजिए, जो हमने हाउस रेंट के एग्जम्पशंस क्लेम की थी उसका एविडेंस दीजिए, या Interest on Housing Loan का एविडेंस, और Form 16 इशूड बाय दी, हमने ये सब जानबूझकर किया हो या अनजाने में किया हो, हमने खुद क्लेम किया हो या हमारी आईटीआर का भरने वाला कोई दूसरा व्यक्ति हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब हमें नोटिस के हिसाब से 10 दिन के अंदर जवाब देना है, और यदि जवाब नहीं देते 10 दिन तक तो हमें पांच रुपए पर डे की Penalty भरनी पड़ेगी। हमारे पास एक ऑप्शन है, अभी भी है, कि हम अपडेटेड रिटर्न फाइल कर दें। अपडेटेड का मतलब है कि हम जितना टैक्स बनेगा, जितना Interest बनेगा, उस पर फाइनेंशियल ईयर 22-23, असेसमेंट ईयर 23-24, इस पर हमें 25% एडिशनल टैक्स या इसको Penalty कह सकते हैं, वो हमें देनी पड़ेगी। हम उस रिटर्न को फाइल करने के बाद हमें उसका Acknowledgement इस नोटिस के जवाब में अपने पोर्टल पर देना है, और यदि हम ये सब कुछ नहीं करेंगे तो हमारी री नोटिस इशू किया जाएगा सेक्शन 148 के अंदर और हमें रिटर्न फ़ाइल करने के लिए कहा जाएगा। हमारे पास डॉक्यूमेंट एविडेंस नहीं है, हम क्लेम नहीं करेंगे, फिर Penalty लगेगी 200 परसेंट। जी हाँ, अभी हमारा काम Penalty 25 परसेंट से काम चल सकता है, लेकिन इसके बाद 200 परसेंट Penalty लगेगी और हमें प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाएगी। रिफंड आने का बिल्कुल मतलब ये नहीं, नहीं होता कि आपका रिफंड आ गया, इंटीमेशन आ गई और आपकी रिटर्न ठीक ठाक मान ली गई।